नमस्ते आज की हमारे इस नए व्लॉग में आपका स्वागत है और आज है सावन की शिवरात्री तो आज हम बनाएंगे पार्थिव शिवलिंग और शाम को करेंगे उसका अभिशेक तो बस अब सुबह उटके में पटापट से साफ सफाई में लग गई हूँ साफ सफाई मेरी हो गई है अब मैं नहाने के लिए जा रही हूँ और चतनिया के पापा गए हैं मिट्टी लेने के लिए जिसे हम लोग शिवलिंग मनाएंगे काली मिट्टी तो अभी बो लोग आ जाएंगे उसके बाद फिर में नहा के सबसे पहले शिवलिंग ही मनाऊंगी ताकि वह शाम तक को नहीं सुख जाए तो अब मैं आती हूँ मिट्टी लेकर आ गए हैं और यह कलर्श है इसमें मैंने सुबह ताजा पानी भर कर रखा था तो पहले में इस मिट्टी से मिट्टी को पहले में शुद्द करूंगी उसके बाद ही हम लोग मिट्टी अंदर लेकर आएंगे मैं नहा हुन एक और मैं नहा लियो अर अब मैंने फटास पटास बीयुकि आ अधा और क्ते हग में ईंदा हिर्श मेन membro अब इमें एक दोड़ने के लिए जा रही हूं तो मैंने सोचा कि मैं शाम के लिए भी लेही आती हूं और शाम को हम लोग साथ बज़े से लेके आठ बज़े तर लाइब आने वाले हैं फूजा मैं आपको बताती हूं जो पंडित प्रदीफ मिश्राजी हैं उनका मैं हमेशा अनकी कथा सुनती हूं और लास्टाइम भी हमने किया था पार्ति शूलिंग बना की उसका भी शीक किया था फिवी सर्जन भी किया था इस बार भी वेसा ही करने वाले हैं और चेतनया भी उठ चुका अभी अब लोग चाह रहे हैं बेलवत्री लेने के लिए उसके बाद मे लास्टाइम तो मेरा चो भाई है उसने बनाया था तो मैं बना के देखती हूं कि में पुरी शद्दा के साथ बनाओंगी लेकिन देखने की कैसे बनती हैं और वह में सब कुछ आपके साथ सब्रूर शेयर करने अबस अभी हम लोग जाए रहे हैं घर से हम लोग निकल चु ल्वकिन यह जो है कटि-फटी सारी सारे जानवर जो है खा लेते हैं इसको कवर नहीं किया हुआ अच्छे से लेकिन आ अब हम हम्म मीर सो कवर भी करें गें अच्छे से और फिर इसको बढ़ा होने तक असकी आतिसे देख हाल भी करेंगे कई यह काफी बड़ा सा पेड़ है ये बेलपत्र का, अभी हम लोग यहीं से बेलपत्र लेने वाले हैं, हमें गिन के बेलपत्री लेना है, साथ बेलपत्री लगेगी पुझा के लिए और हम लोग तीन लोग मिलके पुझा करेंगे, तो हम लोगों को 21 बेलपत्री लेना है, ये आधमें एक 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 इक्स्ट्रा करना है क्योंकि वो हम लोगों को जब हम लोग शीवलिंग बनाएंगे तो उसकी नीचे रखके फिर ही हम लोगों को शीवलिंग बनाना है यह हम लोगों ने तोड़ लिया है वेल करते हम चलते हैं हम लोग घर आ चुके हैं और हम सबसे पहले मिनाएंगे शिवलिंग उसके बाद ही हम लोग पूझा की दूसरी सामगरी खटा करेंगे और जो बागी का जो पाम है वो भी हम लोग बाद में करेंगे हुआ है झाल झाल पूजा का सारा सामानी खटा हो गया है और उन सब को हमने एक जगे रख लिया है अब हम करेंगे पूजा शिरू पूजा के लिए सभी लोग खटा हो रहे हैं और सभी ने अपना अलग शिवलिंग बनाया है और अब सब साथ में ही मिलके हम लोग पूजा करेंगे पूजा की जो वीडियो है वो मैं नहीं बना पाई क्योंकि पूजा में हम सभी लोग एक साथ बेटे हुए थे अगर मैं मोबाइल लगाती वीडियो बनाने के लिए तो फिर उसको बाल बाल बन दिया चालो करने के लिए उठना होता और हम लोग एक बार पूजा में बेट गए थे तो हम लोग उठने ही सकते थे तब तक की पूजा खतम नहीं हो जादी तो मैं अब डारेक्ट आप को बता जी हूँ हम लोगों की पूजा खतम हो गई है और अब हम लोग करेंगे विसरजन विसरजन भी हम लोगों को घर पर ही करना है घर में एक बरतन में हम लोग शिवलिंग को विसरजन करेंगे शिवलिंग का विसरजन करने के बाद सुबह उठके घर की पीछे जो गार्डन है जहां पर पोधे लगे हुए हैं बहुत सारे पेड़ लगे हुए हैं तो हम लोग उसकी जड़ होती है जहां पर मिट्टी होती है हम लोग उसमें शिवलिंग का विसरजन का जो पानी है वो ल बहुत अच्छा रगा और लास्ट टाइम भी हमने किया था लेकिन वह हमने मंदिर में जाकर किया था अब ही हम लोगों ने घर पर किया है कि आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं आप से अगले ब्लॉग में धन्यवाद अज के लिए बस अगले इतना ही में खड़ते हैं अगले वह हम वह हम हम दो हम लोगों तिया हम है झाल झाल